सिलाई कड़ाई सिकाने के बहाने जिले से ले जाई जा रही 12 लड़कियों में से एक लड़की किसी तरह हात्रस पहुची शनिवार देर रात हात्रस बस टैंड में मिली लड़की ने पुलिस को अपनी आपपीती बताई तो सब दंग रह गए सभी लड़कियों को किसी जगा पर कमरे में बंदग बना का रखा गया था किसी तरह निकल कर वाद दो दिन में चलते हुए हात्रस पहुची हात्रस पुलिस ने मंडला पुलिस के जरिये लड़की के सौजन को सोचित कर दिया है हात्रस पी विनी जैस्वाल के नुसार सनिवार की देर रात बस्टेंड पर एक लड़की के बैठे होने की सौचना पुलिस को मिली साड़े सत्रा वर्सी लड़की ने कोतवाली सदर पुलिस को बताया कि वह मध्यप्रिदेश के जला मंडला के गाउन डोंगर की रहने वाली है एक सबता पहले सोजन की सहमती से गाउं की करीब 12 लड़कीों को एक विक्ति से लाईक अठाई का काम से काने का कहकर दिल्ली ले जा रहा था रास्ते में लड़कीों को किसी शहर में बस्टेंड के पास कमरा किराये पर लेकर रखा गया था उसे उस जगा का नाम पता याद नहीं है तीन दिन तक एक ही जगा रहने पर दिल्ली ले जाने वाले शक्ष पर कुछ शक हुआ तो वा किसी तरह वहाँ से भाग निकली लड़की ने बताया कि पिछले दो-तीन दिन से चलती हुए कल यहां तक पहुची है पुलिस ने उसके सौजन से संपर किया लड़की के पिता ड्राइवर हैं उन्होंने भी सिलाई कड़ाई के लिए दिल्ली भिजने की बात बताई पुलिस सौजन के आने का इंतिजार कर रही है एसपी ने बताया कि इस प्रकरण की जाज सीओ सिटी को सौपी गई है सर हाथरस में बारा बच्चियां मेरी हैं ऐसी कुछ जाने करें लगे हैं इसमें देखिए जो हम लोग को सुबह मामला संग्यान में आया था तब से हम लोग लगातार हाथरस जिला पुलिस और वहां के एसपी सापके संपर्क में हैं दो बार मेरी खुद भी बात हुई है उनसे जो बारा बच्चियों का जो बाते चल रही है वहां के स्थानी लोगों ने देखा उसे जब अकेला तो पुलिस को सूछना दी है उसे वहां के कोटवाली थाने में अभी रखा गया है उस लड़की ने अपने आपको मंडला जिले का होना बताया है जो हाथरस पुलिस है उसका उसके परिजनों से भी संपर्ख हो गया है और वो लोग भी वहाँ हाथरस पहुंचने वाले हैं निकल चुके हैं यहां से इसके साथ ही चुकि मामला हमसे जुड़ा हुआ है तो हम यहां से एक महिला सब इस्पेक्टर की नेत्रतु में अपनी टीम भी भी भेज रहे हैं हाथरस ताकि इस पूरे प्रकरन को और डवलब किया जा सके इसकी वास्तरिक्ता जानी जा सके लेकिन अब तक जो हमारे पास ज जागातर उनके संपर्क में है देखिए मैंने वही कहा कि क्योंकि बच्ची वहाँ पे है तो महिला अधिकारी के सामने उसके क्या इस्टेमेंट होते हैं उसके माता पिता वहां पहुंचने के बाद क्या बाते बताते हैं और जो हमारी टीम यहां से पहुंचेगी वहां से क्या तथे निकल के आते हैं इसके साथ ही हमें यहां पे जिस छेतर की जानकरी लगी है जहां की लड़की होना पाया गया है तो हमने वहां भी अपनी टीम भ पाऊंगा लेकिन एक थाना चेतर का मामला है और वहां पे हमने टीम भेजी है इस थानी इस तर पे जो हमने अभी तक पता किया कि पिछले हफते 10 दिन में 363 की या इस तरह की कोई भी रिपोर्ट उस थाना चेतर में नहीं है लेकिन तब भी हम अपने लेवल से पता कर रहे है है कि वहां से दी ऐसी कोई लड़किया या महिलाएं वहां से गई है बाहर तो उसकी जानकारी हम लोग जोटा रहे हैं वही बंदग बनाने वाली बात अब तक ना तो हाथरस वहां से भी उनका एक उफिशिल उन्होंने प्रस्णोट जारी किया है ना वहां से ऐसी बात मुझे भी सोसल मीडिया के माधियम से ये बात पता चला है जिसमें जहां तक मैंने पता किया अपने तरीके से कि दिल्ली के आसपास में मंडला की बारा लड़कियों को बंद किया गया था उन बंद लड़कियों में से एक लड़की वहां से भाग के आई और तीन दीन बाद वो हातरस पहुँची थी वहाँ पर पहुँचने के बाद में पुलिस ने उनको पकड़ा है वहाँ की पुलिस जो है सिर्फ एक लड़की की पुस्टी कर रही है लेकिन हमारे हाँ से तो बारा लड़किया गई है जिसकी बात कर रहे हैं ये एक बहुत गंभीर मामला है गंभीर मामला इसलिए है कि वो लड़की हात्रस में पकड़ा गई है वहाँ पर पूरी मीडिया थी इसलिए मीडिया ने इसको संग्यान में लिया है लेकिन बाकी लड़कियां कहा गई है कैसे उनको भागने की नोबत आई है ये इस पस रूप से जैसे ही मुझे ये पता चला मैंने तुरंट मंडला कलेक्टर मंडला एस पी को मैंने कहा ये चीज के लिए कि ऐसा मामला सोसल मीडिया के माध्यम से संग्यान में आया है इसकी तुरंट आप वहां पर जैसे भी करके प्रसासिक इस तरफ पे सासन इस तरफ बात करके उसको बिलकुल गंभीरता से लेकि उसको संग्यान में लीजिए मेरा ये कहना है कि जहां तक प्रसासिक रूप से एक लड़की की बातें आपस में दोनों एस पी कर रहे हैं लेकिन जहां तक जहां से एक बयान आया है जहां हमें कुछ ऐसा पता चला है कि बारा लड़कियां थी एक बहुत एक गंभीर मामला है मंडला के लिए कि बारा लड़कियां वहां गई कैसे हैं जो ये कोई वेक्ती लेके गया था सिलाई कड़ाई के बहाने और वहां पर ब हम लोगों ने भी कई तरीके से प्रयास किये बीच में ही इसी कोरोना काल में यहां पर जो महराजपूर क्रॉसिंग मंडला में ऐसे ही करीब पंदरह लड़कियों को हम लोगों ने पकरवाया था उसमें पुलिस S.P. को भी हमने संगयान में लिया था और महराजपूर थाने में भी हमने केस दर्ज करवाया था हमारे कुछ सामाजिक संगयठनों के माद्यम से लेकिन वहां पर उस पूरे मामला को रफाद अपा इसाधार पर कर दिया गया कि उनके परीजनों ने कोई कंप्लेंट नहीं किया लेकिन